नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है डॉक्तर नीलम शर्मा इस वीडियो में हम डिसकस करेंगे कि बीता मिथासोन टैबलेट का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है बीता मिथासोन टैबलेट को कैसे लेना चाहिए और बीता मिथासोन टैबलेट की वज़े से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं और यह भी डिसकस करेंगे कि बीटा मेथासों टैबलेट की वजह से होने वाले साइड एफेक्स को कैसे कम किया जा सकता है और बीटा मेथासों टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। बीटा मेथासोन टैबलेट एक स्टेरोइड दवा है जिसका उप्योग एलर्जी बहुत प्रकार के त्वचा रोबो में जैसे डर्मेटाइटिस, एक्जिमा, सोराइसिस और त्वचा पर खुजली होने पर आधी कंडिशन्स में बीटा मेथासोन टैबलेट का उप्योग किय इसके अलावा नजला होने पर, अस्थमा होने पर, रुमेटॉड अर्थराइटिस और Osteo Arthritis होने पर भी बीटा मेथासोन टैबलेट का उप्योग किया जाता है इसके अलावा भी बहुत सी ऐसी कंडीशन्स है जिनमें आपका डॉक्टर बीटा मिथासोन टैबलेट को लेने की सला दे सकता है। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृप्या वीडियो को लाइक करना न भूले। अब हम डिसकस करेंगे की बीटा मिथासोन टैबलेट की वज़ां से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं। को एक या दो सपताह के लिए लेने की सलाह देता है, तो साइड इफेक्स होने का रिस्क भी कम ही होता है। बीटा में थासोन टैबलेट की वज़े से उल्टी आना, उल्टी आने का मन होना, सिर्दर्ध, पेट में बेचेनी, घबराहट और स्वभाव चिड़-चिड़ा हो सकता है, वर डिप्रेशन भी हो सकता है. इसके अलावा बीटा मिथासोन टैबलेट की वज़े से चक्कर आना, शरीर में थकान होना, भूप का बढ़ना, वजन का बढ़ना वनींद ना आने की समस्या भी हो सकती है. कुछ व्यक्तियों में बीटा मिथासोन टैबलेट की वज़े से हाथों व पैरों में सूजन भी हो सकती है और मासपेशियों में दर्ध हो सकता है लंबे समय तक बीटा मिथासोन टैबलेट को लेने से शरीर की इम्यूनिटी कमजोर हो जाती है शरीर की immunity कमजोर होने की वज़े से कोई भी infection या कोई भी बीमारी आपको आसानी से बीमार कर सकती है। अगर किसी व्यक्ति को कोई infection पहले से ही है, तो beta-methasone tablet उस infection को ज्यादा गंबीर बना सकती है। लंबे समय तक beta-methasone tablet का सेवन करने की वज़े से osteoporosis हो सकता है। और हलके से pressure या गिरने की वज़े से भी हड्यों में fracture हो सकता है। beta-methasone tablet की वज़े से blood sugar level अधिक हो सकता है। और diabetes होने का जोखिम भी अधिक हो जाता है। beta-methasone tablet की वज़े से शरीर की घाव भरने की क्षमता कम हो सकती है। और कोई चोट लगने के बाद घाव को भरने में लंबा समय लग सकता है। लंबे समय तक beta-methasone tablet का सेवन करने से आखों में catrack या glucoma हो सकता है। लंबे समय तक beta-methasone tablet की वज़े से blood pressure अधिक हो सकता है। और शरीर में sodium का level अधिक हो सकता है। और potassium का level कम हो सकता है। beta-methasone tablet की वज़े से गرदन, चहरे, पेट और शरीर के अन्य हिस्सों में असामान्य रूप से fat का जमाब हो सकता है। जिसकी वज़े से चहरे, पेट या शरीर के अन्य हिस्सों में सूजन हो सकती है। बीता मिथासोन टैबलेट को बच्चों को लंबे समय तक देने से बच्चों की ग्रोथ प्रभावित हो सकती है और बच्चों की ग्रोथ धीनी या कम हो सकती है। Bita Methacone Tablet की वज़गे से शरीर पर बालों की ग्रोथ अधिक हो सकती है. और महिलाओं में चहरे पर भी बालों की ग्रोथ अधिक हो सकती है. इसके अलावा महिलाओं के मासिक धर्म में भी बदलाव हो सकता है. अब हम दिसकस करेंगे की बीता मिथासोन टैबलेट को कैसे लेना रिक्मेंडेड होता है. बीता मिथासोन टैबलेट की खुराक उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीर्टा के आधार पर सभी व्यक्तियों में अलग-अलग हो सकती है. इसलिए डॉक्तर की सला के बिना बीता मेथासोन टैबलेट को लेना शुरू नहीं करना चाहिए। अब हम डिसकस करेंगे कि बीता मेथासोन टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए। TB होने पर, thyroid की बीमारी होने पर, ठेट में अलसर होने पर, liver की कोई गमभीर बीमारी होने पर, osteoporosis होने पर और myasthenia gravis होने पर आदी conditions में बीता मेथासोन टैबलेट को बहुत ही सावधानी चाहिए। इसलिए इन कंडिशन्स में डॉक्तर की सलाह के बिना बीटा मिथासोन टैबलेट को नहीं लेना चाहिए। अब हम डिसकस करेंगे कि बीटा मिथासोन टैबलेट की वज़े से होने वाले साइड इफेक्स को कैसे कम किया जा सकता है। बीटा मिथासोन टैबलेट की वज़ा से हड्डिया कमजोर हो सकती है। इसलिए हड्डियों को मजबूत बनाये रखने के लिए आपको कैल्शियम से भरपूर खादय पदार्थों जैसे दूद और कच्ची हरी पत्तेदार सब्जियों का सेवन अधिक करना चाहिए। या आप कैल्शियम और विटामिन D के सप्लिमेंट्स भी ले सकते हैं। इसके अलावा कच्चे फलों, सब्जियों व सलात का सेवन अधिक मात्रा में करना चाहिए। और हर रोज एक्सरसाइज करनी चाहिए। अब हम जानेंगे कि क्या प्रेगनेंट महिलाएं और स्तनपान करा रही महिलाएं बीतामेथासोन टैबलेट को ले सकती है या नहीं। प्रेगनेंट महिलाओं को डॉक्टर ज्यादा जरुरत पढ़ने पर ही बीतामेथासोन टैबलेट को लेने की सलाह देते हैं। और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए बीटा मेथासोन टैबलेट का सेवन करना recommended नहीं है। इसलिए प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को बीटा मेथासोन टैबलेट को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्ष लेना चाहिए। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दीना चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका बीटा मेथा सोन टैबलेट से संबंधित कोई प्रश्ण है तो आप कमेंट करके